हेलो गाइस, carpenter karnal में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज आपको दिखाएंगे sagwan के डोर के ऊपर लॉक कैसे लगाते हैं। ये एक godraj लॉक है और अभी आ, आपको दिखाएंगे इसके लगाने का तरीका। ये डबल होता है, ये ऊपर का हैंडल अलग होता है और नीचे का जो ये, ये लॉक है ये अलग होता है। इसमें ये आप देख सकते हो, ये पीछे ये इसको बोलते हैं चुट्टी सिलेंडर, ये सिलेंडर लॉक है और ये 70 एम एम के सिलेंडर हैं और godraj लॉक है। ये godraj लॉक है, हाई क्वालिटी लॉक है। और अभी आपको दिखाएंगे इसमें कैसे लॉक लगाते हैं। प्लीज़ वीडियो में बने रहे, वीडियो को देखें पूरी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक करें और कमेंट करें। अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ये sagwan का पॉलिश डोर है और दिले डोर है और अभी आपको दिखाएंगे इसके अंदर हम लॉक कैसे लगाते हैं, कैसे ये आपको दिखा रहे हैं लॉक। और ये godraj के लोग हैं, ये सिलेंडर वाले लोग हैं, सिलेंडर लॉक, godraj लॉक। और ये काफ़ी बड़ा लॉक है, हाई क्वालिटी लॉक है। अभी आपको दिखाएंगे कैसे इसको लगाते हैं। ये दिल्ली डोर है, sagwan के डोर हैं, दिल्ली डोर है, 8 फुट के डोर हैं और पुलिस वाले डोर हैं और 1.5 इंच इसकी मोटाई है। और ये हमने अभी आपको दिखाने हैं लॉक कैसे लगाते हैं। ये लॉक का हमने खंचा मार लिया है। पहले हम ड्रिल से 18 नंबर बिट से सुराख करते हैं, उसके बाद हम ये होल साफ करके इसके अंदर लॉक फिट कर लेते हैं। ये आपको दिखा देते हैं, इसके अंदर लॉक हमारा चला गया है और हमने ये लॉक का खंचा मार लिया है, साफ कर दिया है हमने लॉक का खंचा। और इसके अंदर अभी आपको दिखाएंगे ये पत्ती भी गड़ेगी, जो इसकी बाहर पत्ती होती है ये आधा सूत मोटी होती है, इसको अंदर ही पल्ले के अंदर फिट करते हैं। ये sagwan का डोर है और 1.5 इंच इसकी मोटाई है। ये आपको दिखा देते हैं। ये हमने पत्ती इसकी खोद ली है दरवाजे के अंदर और अभी आपको दिखा देंगे पत्ती कैसे सेट आती है। और ये <clears throat> हमने खोद ली है पत्ती और पत्ती खोल के हमने ये लगा दिया है। ये मतलब इसको आधा सूत अंदर खोदते हैं, पल्ले के अंदर जो अपनी लर होती है उसके अंदर खोद लेते हैं। और ज़मीन से इसके हैंडल का साइज आपको बता देते हैं, 44 enchi हैंडल आता है, ज़मीन से 44 enchi हैंडल। और ये होता है इसका सिलेंडर के लिए होल। और ये 2 पैंच इसके लगते हैं, ऊपर नीचे 2 पैंच इसको लगाते हैं। और अभी दिखाएंगे इसके अंदर हम कैसे कैसे प्रोसेसिंग करेंगे, कैसे इसको लॉक को लगा देंगे। ये हमने खंचा दिखा दिया और लॉक फिट करके आपको दिखा दिया है। और इसके फेस में हमने लर के फेस में ये कर दिया है और ये आपको दिखा रहे हैं। ये हमने इसके अंदर सुराख कर लिया है। ऊपरली साइड किल्ली का सुराख होता है, नीचे सिलेंडर का सुराख होता है। ये किल्ली होती है हमारी, ये किल्ली हमने इसमें डाल दी है। दोनों साइड आप ये बाहर निकल जाती है। ये दो तीन इंच की किल्ली होती है <clears throat> और नीचे की साइड सिलेंडर होता है, ये सिलेंडर है, ये हमने पीछे से सिलेंडर इसके अंदर डाल दिया है। किल्ली और सिलेंडर दोनों हमारे इसके अंदर आ गए हैं। और अभी हमने कोई आगे पीछे पैंच नहीं लगाया है, न सिलेंडर का पैंच लगाया है, न ही हमने आगे पैंच लगाए हैं। किल्ली और सिलेंडर हमने फिट कर लिया है। ये होते हैं इसके नट, और ये नट होते हैं मेल फीमेल होते हैं। ये आगे की साइड से लगाते हैं और परली साइड से इसमें पैंच कस देते हैं। ये आपको दिखा देते हैं, ये इसके हमने होल कर लिए हैं, आर पार के हमने इसके अंदर होल कर लिए हैं। आप ढाई सूत का बिट लें, उससे आप होल को आर पार कर दें। और इसकी जो हैंडल होता है वो डबल हैंडल होता है। नीचे की साइड इसमें सिंपल हैंडल लगा देते हैं और ऊपरली साइड हैंडल लॉक लगाते हैं। और ये आपको दिखा देते हैं ये इसके नट कैसे लगाते हैं। एक साइड से दूसरी साइड निकल जाते हैं और दूसरी साइड से पैंच कस देते हैं। अंदरली साइड पैंच, अंदरली साइड से पैंच कसते हैं। जो अंदर हमारा पीछे कब्जे का साइड होता है उस साइड से हम इसको पैंच को कस देते हैं। अगली साइड से ये हम नट, नटों के पैंच ही नहीं होते हैं, स्टार मुँह ही नहीं होता है, इसलिए ये पीछे की साइड से कसते हैं। ये आपको दिखा देते हैं ये अगली साइड कैसे लगता है। ये अगली साइड का इसका चौरस खांचा होता है, ये दो बाई दो का होता है और ये हमने नीचे की साइड का लगा दिया है जिसके अंदर सिलेंडर फिट होता है। ये नीचे की साइड का अभी आपको दिखा दिया हमने, ये फिट कर दिया है। और ये मेन डोर है, ऊपरली साइड का मेन डोर है, दिले डोर, मेन डोर, सागवान डोर। ये अभी हमने नीचे नीचे का सिलेंडर फिट कर दिया है और ऊपरली साइड का अभी आपको दिखाएंगे कैसे फिट करेंगे। जैसे हमने आपको दिखाया था मेल फीमेल में हमने इसके अंदर नट लगा दिए हैं, आर पार के जो नट होते हैं वो आर पार के हमने नट लगा दिए हैं। अभी आपको दिखा रहे हैं ये हमारा नीचे का सिलेंडर से चल गया है। ये आपको दोबारा दिखा देते हैं कैसे इसको लगाते हैं। ये अगली साइड जो हमने पहले दिखाया है वो अगली साइड का पार्ट होता है और ये पिछली साइड का पार्ट होता है। इसके अंदर ये नट चले जाते हैं और आपकी जो मोटाई पल्ले की कम हो तो ये पिछले की साइड के जो नट होते हैं उसको आप काट सकते हैं। हमने भी ये डेढ़ सूत नट काट दिए हैं और काट के हमने ये फिट कर दिए हैं। पहले ये हम इसको लगाते हैं, सराग मैंने आपको दिखाई दिया है कैसे इसके सराग होंगे और ये आपको दिखा देते हैं। ये आगे की साइड हम लगाते हैं और आगे की साइड लगा के पीछे की साइड इसको कस देते हैं। पीछे से ये कसे जाते हैं और ऐसी सेम प्रोसेसिंग दोनों साइड की होती है, ऊपर नीचे की सेम प्रोसेसिंग होती है। ये हमने किल्ली इसके अंदर डाल दी है और पहले हम अगली साइड का हैंडल लगाएँगे, उसके बाद हम पिछली साइड का हैंडल लगा देंगे। और ये एल वाले हैंडल हैं, जो हैंडल हमने आगे लगाए हैं, जो इसके कवर होते हैं, पहले ये जो हमने लगाया है, ये पहले ये लगेगा, उसके बाद इसमें हैंडल लॉक लगेगा। और ये अलग अलग पार्ट होते हैं, आप देख सकते हो दोनों साइड ये अलग अलग है। ये दो बाई दो का पार्ट होता है, नीचे की साइड सिलेंडर के ऊपर अलग लगता है। जो ये आपको दिखा रहे हैं, इसको चुकटी भी बोल देते हैं और सिलेंडर बोलते हैं इसको, सिलेंडर लोग हैं। और गोदरेज के लोग हैं ये, ये गोदरेज लोग हैं। और सिल्वर जैसे स्टील होती है, स्टील के लोग हैं। <clears throat> और काफ़ी अच्छा लोग है और बेहतरीन लोग है। और ये सागवान का डोर भी काफ़ी अच्छा है। और ये सागवान के डोर का साइज़ आपको बता देता हूँ, आठ फुट और सवा तीन फुट का ये डोर है, उनतालीस enchi का, और ये छियानवे enchi का डोर है। और ये आपको दिखा देते हैं, चौखट के ऊपर हमने लगा दी है पत्ती, चौखट के ऊपर हमने लगा दी है पत्ती जिसमें ये लूक होगा। और ये चौखट भी हमारी जो सागवान की है, चौखटे सागवान की चौखटे हैं। और अभी हमारा लॉक हो गया कंप्लीट, ये आपको दिखा देते हैं बंद करके। ये हमारा लॉक कंप्लीट हो चुका है। <clears throat> नीचे की साइड इसमें हमने तार निकाल रखी थी जिससे हम ड्रिल चलाते हैं। ये हम आपको दिखा देते हैं, ये हमारा लॉक लग गया। अभी ये लॉक हम खोल देते हैं और बाहर से आप इसको चाबी से खोलें और अंदर से बगैर चाबी के भी खुल सकता है। अगर आपने ये अंदर से बंद कर दिया तो बाहर से चाबी से ही खुलेगा, अंदर से वैसे ही खुल जाता है। ये आपको दिखा देते हैं बाहर से चौखट समेत। डोर पसंद आए, वीडियो पसंद आए, लॉक पसंद आए तो वीडियो पर लाइक और कमेंट करें। और ये जाली का डोर है, सेम जैसे हमने अंदर का डोर बनाया है ऐसे ही हमने सेम जाली का डोर बना दिया है। और साइड में दे दिया हमने नौ enchi का इसमें शीशा आगे की हैंडल की साइड। और अभी आपको दिखा देते हैं बाहर से भी, ये आप इसको थोड़ा पुश करें और हैंडल लॉक खुल जाएगा। और इसके अंदर हमने जो ये रेसे बनाए हैं, ये विनियर इसके ऊपर लगाया है। पहले हमने एक प्लाई फिट कर दिया है, उसके बाद हमने दूसरी प्लाई फिट करके उसके दिले बना दिए हैं। दिले डोर, सागवान डोर। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक करें और कमेंट करें। अगर चैनल पे न्यू हो तो चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। हमारा लॉक हो गया कंप्लीट और ये लॉक गोदरेज लॉक है, अभी आपको दिखा देते हैं। इसके अंदर चाबी हमने फिट कर दी है, चाबी से दो बार बाहर निकलता है। दो इसके लॉक होते हैं, एक लॉक दो लॉक, दो लॉक होते हैं। प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और घंटी दबा।